येस फीपल, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टूंग, गुड इवनिंग टू अलोफ यू, कैसे है, सब लोग होप सो, आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे, मैं बता दूग, मैं भी बहुत अच्छा हूँ. तो इंटरमेडेट के रिविजन लेक्चर की सीरीज में, आज हम रिवाइस करने वाले एक टॉपिक जिसका नाम है, इंकम फ्रॉम अधर सोर्सेज, बहुत ही फिवरेट टॉपिक आपका, इससे रिलेटेड आपको MCQ में कॉश्चन आ सकता है, एस वेल आज जो टोटल इंकम क इंकम टैक्सेबल होती है, तो एक चीज बता दू, अगर कोई भी इंकम है, वो सालरी, हाउस, प्रॉपिर्टी, बिजनस, कापिटल गेन में टैक्सेबल नहीं होती है, अब एक बात समझना, कौन-कौन सी इंकम, इंकम फ्रॉम अधर सोर्सेज में टैक्सेबल होती है, तो जैसे यहाँ पर कुछ एक्जांपल्स दे रखे है, जैसे आपका डिविदेंड का इंकम है, विनिंग फ्रॉम लॉट्री, पजल्स, कार्ड गेम का इंकम है, एस वेल इस इंट्रेस्ट ऑन दे सिक्योरिटी, जैसे आपके पास कोई डिपेंचर बॉन्ड से उसका आपको इ बिजनस नहीं है, तो वो वबाला रैंट है, वो इंकम फ्रॉम अदर सोर्से में जाएगा, एस वेल इस अगर हाउस प्रॉपेटी है, उसके आप ओनर हो और हाउनर हो और आपको डो हूस प्रॉपेटी में चाटा है, अबर्वाइस अगर आपने आप सबराइट कर दिया, और उससे जो rent मिलता है, that is taxable under income from other sources. उसके साथ साथ में, अगर मालो कीमेन insurance policy से आपको कोई पैसा मिलता है, और अगर आप employee नहीं हो, अगर आप employee हो और कीमेन insurance policy से पैसा मिलता है, तो वो salary head में जाता है, अगर आप businessmen हो तो वो PGBP head में जाता है, अगर मालो salary PGBP में नहीं जा रहा है, तो कीमेन insurance policy से जो भी पैसा मिलेगा, वो income from other sources में जाएगा, as well as एक चीज़ ध्यान रखना, अगर आपका कोई भी compensation मिलता है, compulsory acquisition of property पे और late compensation मिलता है, तो compensation तो capital gain में जाता है, लेकिन late compensation पे जो interest मिलेगा, that interest is taxable under income from other sources, वो income from other sources में चला जाएगा, उसके साथ साथ में अगर आपको family pension का पैसा मिलता है, family pension क्या होता है, कि किसी person की death के बाद उसके घरवालों को जो pension मिलती है, that is called family pension, तो family pension में कुछ भी पैसा मिलता है, taxable under income from other sources, उसके बाद में अगर आपने कोई bank में FD कराया है, bank में आपका account है, उससे interest मिलता है, किसी को loan दिया, उसका जो interest मिलेगा, या फिर आपको income tax refund पे interest मिलता है, that is taxable under income from other sources, royalty का income है, agriculture income है, director sitting fees, as well as salary of MP, MLA, MLC है, वो आपके लिए other sources में taxable हो जाता है, अब एक बात समझना, सबसे major important part आता है, यहाँ पे that is taxation of gift, सर, gift के case में कैसे tax लगेगा, तो हमेशा ध्यान रखना, अगर कोई employee को employer से gift मिलता है, employee को employer से gift मिलता है, then that gift is always taxable under the head salary, अगर वो money में मिला, तो पूरा taxable कर दो, लेकिन अगर वो in-kind है और less than 5,000 है, तो तो exempt होता है, लेकिन 5,000 या उससे ज़्यादा है, then it is taxable under the head salary, salary में taxable होता है, उसके बाद में अगर आपको कोई भी gift है, benefit है, perquisite है, जो business या profession की वजह से मिल जाता है, आप business करते हो, profession करते हो, dator से, creditor से, आपके customer से, आपके client से, आपको अगर कोई gift मिलता है, then it is taxable under the head, PGBP, वो आपके PGBP में taxable हो जाता है, लेकिन बाकी वाले gift का क्या होगा, तो बाकी जो gift है, वो income from other sources में आते हैं, और income from other sources में एक section आती है, 56 to 10 करके, section 56 to 10 क्या बोलती है, कि अगर आपको किसी से gift मिलता है, किसी भी person से gift मिलता है, या कोई asset है, वो आप acquire करते हो low consideration से, तो यहाँ पे section 56 to 10 लगती है, और यह 56 to 10 है, वो कब से applicable है, 1st April 2017 से, तो 1st April 2017 से यह section है, अब एक बास समझना, यह section क्या बोलती है, यह section बोलती है, कि अगर मानलो आप Mr. ID हटला ITC में आते हो, और आपको कोई gift मिला, तो section 56 to 10 लगे गा ही नहीं, और वो पूरा exempt हो जाएगा, आपके हाथ में taxable नहीं होगा, अगर आप क्या हो, Mr. ID हटला ITC में आते हो, अब आप बोलोगे Mr. ID हटला ITC का मतलब क्या होता है, तो Mr. ID हटला ITC means, अगर आपको कोई भी gift है, आपकी marriage पे मिलता है, या फिर R का मतलब आपको अपने relative से मिलता है, I का मतलब आपको inheritance में मिलता है, D का मतलब in contemplation of death मिलता है, या फिर फिर फ्रॉम और बाय एनी trust को मिलता है, जो charitable religious trust जो NGO होते हैं, NGO को gift मिलता है, या NGO से आपको gift मिलता है, तो उस पे tax नहीं लगेगा, as well as अगर आपको किसी local authority से मिलता है, तो भी tax नहीं लगेगा, अब एक और चीज़ समझना, अगर कोई individual है, और वो individual ने किसी trust को gift दिया, प्राइवेट trust को, और वो trust उस individual के relative के benefit के लिए बनाया गया है, मैंने क्या बोला, कि अगर कोई individual है, उसने एक private trust बनाया और उस trust को gift किया, और वो trust उस individual के relative के benefit के लिए बनाया गया है, तो उस particular case में, उस trust के हाथ में भी, कोई भी tax gift पे नहीं लगेगा, उसके बाद T का मतलब होता है, कि दिखो, यहाँ पर उपर क्या लिखा था, कि आपको किसी hospital से मिला, university से मिला, trust से मिला, तो tax नहीं लगेगा, लेकिन अगर hospital को मिला, university को मिला, trust को मिला, जो की section 1023C में registered होते हैं, तो उस पे भी tax कोई भी नहीं लगता, अब एक और चीज़ समझना, अपनने section 47, जो की capital gain में था, वहाँ पे कुछ ऐसे transaction पड़े थे, जिस पे tax नहीं लगता, जैसे H.E.A.P का partition हो जाता है, और member को asset मिल जाती है, या फिर 100% holding subsidiary के बीच में अगर asset transfer होती है, या amalgamation demurger होता है, तो उस पे कोई भी tax transfer के हाथ में नहीं लगता, लेकिन question ही आता है, कि receiver के हाथ में क्या IFOS में tax लगेगा, answer is no, receiver के हाथ में भी IFOS में tax नहीं लगेगा, तो ये तुमारे Mr. ID हटला ITC में आएगा, तो देखिए, मैंने क्या बोला, समझने ही कोशिश करना, सबसे पहले, यहाँ पे अगर gift है, वो received होता है, asset acquired करते है, low consideration पे, अगर आप Mr. ID हटला ITC में आते हो, तो section 56 to 10 नहीं लगेगा, आपको कोई भी tax नहीं लगेगा, ये पूरा exempt है, बट Mr. ID हटला ITC का मतलब क्या होता है, M का मतलब marriage, R का मतलब relative, I का मतलब inheritance, D का मतलब in contamination of death, H का मतलब from hospital, U का मतलब from university, T का मतलब by or from trust, and LA का मतलब local authority, ITC का मतलब क्या है, सबसे पहले कि, अगर कोई individual ने किसी trust को दिया, और वो trust उस individual के relative के benefit के लिए बनाया है, तो उस trust के हाथ में कुछ भी tax नहीं लगेगा, T का मतलब होता है, received by the trust, या कोई hospital, university बगेरा, and C का मतलब certain transaction which is not regarded as transfer, अपने वहाँ पढ़े थे, इसमें कुछ transaction नहीं cover है, कौन-कौन से, या तो H.O.P का partition हो गया, असेट मेंबर को मिल गई, तो मेंबर के हाथ में कोई tax नहीं लगेगा, या holding की 100% subsidiary company है, उनके बीच में अगर asset transfer होती है, तो receiver के हाथ में कोई tax नहीं लगेगा, अमल commission, de-merger में अगर कुछ भी मिलता है, तो उस पे कोई भी tax नहीं लगेगा, लेकिन question ही आता, relative की definition में कौन आएगा, तो मैंने यहाँ पर relative की definition के लिए आपको एक चार्ट दे रखा, relative की definition में कौन कौन आएगा, तो सबसे पहली चीज़ अगर मैं बात करूँ individual की, तो individual के लिए relative कौन होगा, तो individual अगर मान लो मैं मेरी बात करूँ, तो individual असिस्टी के लिए relative सबसे पहले spouse, उसके बाद में उस individual का brother and brother की spouse, भाईया and भावी relative है, उस individual के sister and spouse, मतलब दीदी and जीजू है वो relative है, उस individual के spouse का brother, means Salah and Salih की wife है, वो individual के लिए relative है, उस individual के spouse की sister and उसके spouse, means आपकी साली and उसके husband, साडू भाई, वो आपके relative है, उस individual के mother, father है, parents है, वो individual के relative है, and mother, father के brother, sister and उनके spouse, अगर आप mother के brother में देखोगे, तो mama, mommy, mother की sister में देखोगे, तो मासी, मासा जी, father के brother में देखोगे, तो uncle, auntie, and father की sister में देखोगे, तो भुआ, पूपा जी, and is individual के spouse के mother, father, miss, आपके जो सास ससूर है, वो भी आपके relative है, और individual के spouse के जो lenial ascendant है, miss, wife के दादा, दादी, नाना, नानी, परदादा, परदादी, परदाना, परदानी, अगर जिन्दा है, तो वो relative है, and इन दोनों की मैनत, इन दोनों की मैनत, जैसे बाल लो मैं हूँ, तो मेरा बेटा, और उसकी wife, उनके बच्चे, या मेरी बेटी, और मेरे दामाजी है, वो मेरे relative माने जाएं, गे कर गे, ठीक है, उसके साथ मैं, हुआप के अगर relative की बात करूँ, तो हुआप के लिए, कोई भी member of हुआप, वो relative है, यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना, आप अगर अपने relative से, आपको कोई भी gift मिलता है, तो उस पर tax नहीं लगेगा, एक और चीज़ समझना, ऐसा हो सकता है, कि कोई person है, वो आपका relative है, लेकिन आप उसके लिए relative नहीं हूँ, जैसे example के लिए uncle, एक बात समझेए, मेरे लिए, मेरे uncle जो है, वो relative है, क्योंकि मेरे father के भाई uncle relative है, लेकिन uncle के लिए मैं relative नहीं हूँ, क्योंकि uncle जब assessi बन जाते है, तो uncle के brother में, मेरे papa तो आएंगे, बट उनके बच्चे जो मैं हूँ, मैं उनके लिए relative नहीं हूँ, मैंने आपको क्या बोला, अगर आपको कोई भी asset gift में मिलती है, या आपको कोई asset वगिरा low consideration पर मिलता है, कोई पैसा मिलता है, आप अगर Mr. ID हटला ITC में आते हो, तो section 56 to 10 नहीं लगेगा, आपको कोई भी tax नहीं लगेगा, लेकिन आप समझना Mr. ID हटला ITC में नहीं आते, तो क्या होगा, सबसे पहले अगर आपको money gift में मिला, money का मतलब होता है, cash या bank में पैसा मिला, FD मिला, that is called money, अगर आपको money gift में मिलता है, and aggregate money पूरे साल का मिला, कि अगर 50,000 से ज़्यादा है, then it is fully taxable, aggregate money का मतलब क्या होता है, मुझे 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, 4 लोगों से मिला, individual is not more than 50,000, but aggregate is 80,000, it is more than 50,000, so total 80,000 मेरे हाट में taxable हो जाएगा, under income from other sources में taxable हो जाएगा, लेकिन money नहीं मिलता, अगर आपको gift में कुछ movable property मिलती है, बैट एक चीज़ ध्यान रखना, movable property covered only 10 assets, सिरब यही 10 assets है, जो movable assets में cover होती है, कौन-कौन सी, share, security, jewelry, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art, boolean and virtual digital assets, virtual digital assets का मतलब होता है, cryptocurrency, तो क्या बोला मैंने, share, security, jewelry, drawing, painting, sculpture, archaeological, collection, any other work of art, boolean and virtual digital assets, अगर आपको यह 10 assets gift में मिला, अगर आपको gift में मिला, ißt और aggregate FMV 50,000 से जदा है, aggregate fair market value, अगर 50,000 से जदा है, then it is fully taxable, या फिर अगर आप यह asset low consideration से acquire करते हो, और aggregate FMV minus consideration का difference 50,000 से जदा है, aggregate FMV minus consideration का difference अगर 50,000 से जदा है, तो वो difference आपके लिए income from other sources में taxable हो जाएगा एक और चीज ध्यान रखना, अगर आपको car gift में मिली taxable नहीं होगा mobile phone gift में मिला, iPhone gift में मिला, TV gift में मिला taxable नहीं है यहाँ ध्यान रखना, movable property में only ये 10 asset है अगर आपको यही gift में मिलता है, तो ही other sources में tax लगेगा इनको छोड़के कोई भी asset जैसे car है, bike है, mobile phone है यह आपको gift में मिलता है, तो उस पे कोई tax नहीं लगेगा उसके बाद में अगर आपको immovable property कोई मिलता है immovable property का मतलब होता है, या तो land मिलता है, building मिलता है या land and building मिलता है, अगर यह immovable property आपको gift में मिला means without consideration मिला, और without consideration मिला, और यहाँ पे per property stem duty value अगर 50,000 से जादा है, then it is fully taxable तो immovable property आपको gift में मिलता है, और per property stem duty value more than 50,000 है, then it is fully taxable अब एक और चीज़ समझना, अगर आपको immovable property low consideration पे मिलता है means आप immovable property low consideration पे खरीद रहे हो अगर आप immovable property low consideration से खरीते है, तो per property SDV minus consideration का difference अगर 50,000 से जादा है SDV minus consideration का difference 50,000 से जादा है और उसके साथ साथ में SDV is more than 110% of consideration, दोनों condition satisfied होनी चाहिए पहली condition, SDV minus consideration का difference is more than 50,000 and second condition is, SDV is more than 110% of consideration अगर ये दोनों condition satisfied हो जाती है, तो SDV और consideration का difference रहेगा ना, वो difference आपके लिए income from other sources में taxable हो जाएगा तो देखिए, अगर मैंने कोई immovable property, gift में मिली, तो तो पर property SDV 50 से जादा है, फुली taxable कर दो अगर मैंने कोई immovable property low consideration से acquire की, low consideration से खरीदी, अगर मैंने low consideration से खरीदी तो उस case में क्या होगा कि बिटा, दो condition, पहली condition, SDV minus consideration का difference 50,000 से जादा होना चाहिए and second condition, SDV is more than 110% of consideration, then difference between SDV and consideration is taxable in hands of the buyer, buyer के हाथ में वो taxable हो जाएगा अब एक और चीज समझना, मैंने आपको बोला कि आपको अगर money वगिरा gift में मिलता है और वो 50,000 से जादा है, तो वो fully taxable हो जाता है लेकिन गाईज, इसका एक exception है, यह exception आया था COVID के टाइम पर, जब COVID हुआ था तो आपको पता रहेगा बहुत बार, बहुत सारे लोगों के पास पैसे नहीं थे और लोगों ने treatment के लिए donation किया था, मिंस कुल मिला के आपको gift मिला था, तो कुल मिला के आपको gift मिला था, और वो जो gift मिला था, question ही आता है, क्या वो taxable होगा या नहीं होगा, तो यहाँ पे section 56 to 10 है, वो नहीं लगेगी 2 cases में, सबसे पहला, अगर आपको पैसा मिल रहा है, किसी individual को, किसी भी person से मिला है, for expenditure actually incurred on treatment of COVID-19, related illness of him or any family member, जैसे मालो for an example, मेरे को किसी से donation मिला, gift मिला, और कितना भी amount हो, और वो पैसा मैंने COVID से related, treatment के लिए खर्च किया है, मेरे या मेरे family member के, यहाँ पे family member में कौन कौन आएगा, spouse है, children है, and dependent relative, dependent relative में mother, father, brother, sister में से, तो spouse, children and dependent relative mother, father, brother, sister, उनके treatment के लिए, मैंने वो पैसा खर्च कर दिया, तो भले मुझे वो donation मिला था, gift मिला था, मेरे हाथ में वो taxable नहीं है, तो देखो, सबसे पहली चीज़, अगर COVID-related illness के लिए, treatment के लिए खर्चा किया, या तो assessi का individual के खुद के लिए, या उसके relative के ल मिलता है, जिस person की death हो गई है, उसके family member को पैसा मिलता है, within 12 months of the death, and death is due to the COVID-19 illness, आपने देखा होगा बहुत बार, कि COVID में क्या हुआ था, लोगों की death हो गई थी, तो death हो गई तो उनके family member को बहुत सारे लोग आगे आए, और उन्होंने help की, तो जब help करने के लिए, लोगो मिल रहा है, और पैसा मिल रहा है, within 12 months of the death, डेथ हो गया, उसके 12 months के अंदर-अंदर मिल रहा है, पैसा किस से मिल रहा है, पैसा अगर जो person की death हुई, उसके employer से मिल रहा है, तो कितना भी मिला, वो पूरा exempt है, जैसे person है, माल बहुत एक राजू कर के, और राजू की death हो गई उसके फैमिली मेंबर को राजू के एम्पलोईड से पैसा मिला, तो कितना भी मिला वो चलेगा, लेकिन किसी दूसरे लोगों से मिल रहा है, तो उसमें लिमिट है 10 लेक की, कि 10 लेक रुपेस तक मिला, तो तो एक्जेम्ट है, 10 लेक के उपर मिला, तो 10 लेक के उपर वाला यहां पर टेक्सिबल हो जाएगा, लेकिन उसमें एक और कंडिशन यह है, कि जब वो कोविड पॉजिटिव हुआ, उसके 6 महीने के अंदर-अंदर डैथ होनी चाहिए, कोविड से रिलेटेड उसका ट्रीटमेंट हो रहा है, कि अगर कोई भी अससी SDV से से सेटिसफाइड नहीं है, तो वो अपना केस Valuation Officer को ट्रांसफर करा सकता है, Valuation Officer वैल्यू बढ़ा देता है, तो इग्नोर करो कम करता है, तो ले लो, क्या यह concept 56 to 10 में भी लगेगा, आंसर इस यस लगेगा, मिस आपने कोई property अगर low consideration पे खरीदी है, और मैं क्या बोल रहा हूँ, low consideration पे property खरीदते हो, SDV minus consideration का difference 50 से ज़्यादा है, and SDV is more than 110% of consideration, तो SDV और consideration का difference पे IFOS में tax लगता है, अगर आप SDV से satisfied नहीं हो, तो आपका case Valuation Officer को transfer हो सकता है, और Valuation Officer ने value बढ़ा दी, तो ignore करो, Valuation Officer ने value कम कर दी, तो उस value को आप ले लीजिए, अब एक और चीज़ समझना, यहाँ पे section 56 to 10 है, वो तभी लगती है, जब आपको कोई भी asset मिल रही है न, वो आपके लिए capital asset है, अगर आपके लिए जो asset मिल रही है, gift में या low consideration पे खरीद रही हो, वो stock in trade है, तो section 56 to 10 में tax नहीं लगता, इसका मैंने logic पगिरा है, वो आपको regular batch, fast track batch में दे रखा है, कि अगर आप कोई भी asset है, वो acquire करते हो low consideration पे, या फिर आपको gift में मिलती है, वो आपके लिए stock in trade है, तो यहाँ पे 56 to 10 में tax नहीं लगता, वो capital asset है, तो section 56 to 10 में tax लगेगा, एक और चीज़ समझना बहुत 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 क्या होता है, आपको कोई asset gift में मिली, या फिर आपकोई asset low consideration पे खरीद रहे हो, और आपने IFOS में tax बढ़ दिया, on the SDV, या फिर FMV पे आपने IFOS में tax बढ़ दिया, तो ध्यान रखना, जिस SDV या FMV पे आप tax बढ़ते हो, वो ही तुमारी cost of acquisition बन जाएगी, तो future में जब उस asset को बेचोगे, तो जिस value पे आपने tax बढ़ा था, वो आपकी cost of acquisition बन जाएगी, तो मैंने आपको याद रहेगा, मैंने आपको ये बताया था, जैसे माल लो मेरी wife से मुझे कोई asset gift में मिली, तो तो मेरे हाथ में IFOS में tax नहीं लगा, क्योंकि relative से gift मिला, तो मेरे लिए cost क्या होती है, cost to previous owner, period of holding previous owner, लेकिन अगर माल लो मेरे को आपने कोई asset gift की, और मेरे हाथ में IFOS में tax लग गया, तो IFOS में जिस SDV या FMV पर tax लगा है, वो ही मेरी cost of acquisition बन जाएगी, अब एक और चीज़ समझना, question ही आता है, सर ये SDV जो लेते हैं, बार-बार आप SDV की बात कर रहे हो, ये SDV लेते कौन सी date का है, IFOS में ये SDV कौन सी date का लेंगे, क्या date of agreement का लेंगे, या date of registration का लेंगे, तो lawmakers बोलते हैं कि normally तो देखो registration की date का लेना चाहिए, क्योंकि stem duty पेक अप करते हैं, registration की date को करते हैं, तो normally SDV registration की date का लेना चाहिए, लेकिन अगर date of registration and date of agreement अलग-अलग है date of registration and date of agreement अलग-अलग है तो आप agreement की date का SDV ले सकते है अगर agreement की date या उससे पहले-पहले आपने कुछ ना कुछ payment कर दिया है by account page, account pay demand draft या any mode of electronic clearing system any mode of electronic clearing system में क्या आएगा नEFT, RTGS, IMPS, BIM, UPI, credit card, debit card and QR code ये तुमारा आएगा तो देखो, मैंने क्या बोला normally registration की date का SDV लेना लेकिन date of registration, date of agreement अलग-अलग है तो आप agreement की date का SDV ले सकते है अगर agreement की date या उससे पहले-पहले आपने कुछ ना कुछ payment कर दिया है by account paycheck, account pay demand draft या any mode of electronic clearing system done तो यहाँ पर section 56-10 का discussion खतम हो जाता है अब अपन पढ़ेंगे, एक section होती है 43C है ये section PGP की section है बट इसको पढ़ते हैं यहाँ पर ये section है ना, वो exact replica है section 50C की जो की capital gain में पढ़ा था section 50C क्या बोलता था? कि अगर आप immovable property transfer करते हो अगर आपका SDV consideration के 110% से जादा है तो SDV full value of consideration capital gain में माना जाता था सेम ऐसे का ऐसे ये वाला section जो है ये PGP के लिए है, इसका मतलब ये section builder के लिए है ये section बोलता है कि अगर आपका कोई immovable property है और वो immovable property stock in trade है और immovable property आप अगर transfer कर देते हो और immovable property का SDV consideration के 110% से जादा है immovable property का जो SDV है वो consideration के 110% से जादा है तो जो भी SDV रहेगा वो ही आपका full value of consideration रहेगा for computing the PGP का income जैसे एक builder है, builder नहीं क्या किया, एक flat बेचा उसका consideration है, वो 50 lakh है लेकिन SDV है वो 70 lakh है, तो यहाँ पे PGP का income निकालने के लिए नहीं है, तो क्या उसका case valuation officer को transfer हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, valuation officer को transfer हो सकता है, valuation officer ने value कम कर दी तो कम वाली ले, बढ़ा दी तो valuation officer की value को ignore कर दो, यहाँ पे question ही आता है, कि sir कौन सी date का SDV लेना, तो same वो ही concept, कि normally date of registration, but date of registration, date of agreement अलग-अलग है, तो आप agreement की date का SDV ले सकत through bank account, और any other electronic mode, electronic mode का मतलब होता है, आपका debit card, credit card, NFT, RTGS, IMPS, BIM, UPI, and QR code, उसके बाद में एक section आती है, 5627B करके, यह section यह बोलती है, पहली जीज़ तो, यह section closely held company पे लगती है, unlisted company, अगर unlisted company क्या करती है, अपने share issue कर रही है, premium पे, मिस, अगर कोई share है, उसका face value जो है, वो मालो 10 रुपीज है, उसकी अगर आफ fair market value देखो, वो 15 रुपीज है, मिस, उसकी आउकात है, वो 15 रुपीज की है, लेकिन वो company क्या करती है, वो share को issue करती है, 100 रुपीज पे, जैसे start-up वगेरा ऐसा करती है, क्या share को issue किया, 100 value से ज़्यादा है, तो lawmakers बोलते है कि जो issue price और FMV का difference रहेगा, issue price minus fair market value of that share, ये 85 रुपेज है, ये company के हाथ में income from other sources में taxable हो जाएगा, तो ये section क्या बोलती है, कि अगर कोई closely held company है, वो अपने share premium पे issue करती है, तो issue price minus fair market value का difference है, that is taxable under income from other sources, अब एक और section होती है, that is the section 56 to 11 कर जाता है, अब एक बास समझना, job का termination हो जाता है, जैसे retirement वगरे, terminate हो जाता है, तो terminate होता है, आपको कुछ पैसा मिलता है, तो employed से मिलता है, तो salary में taxable होगा, लेकिन आपको कहीं और से पैसा मिलता है, then it is taxable under income from other sources, जैसे माल लो एक बंदा है, उसका job था, उसने job का insurance करा जाया, जाए, जाब ना चली जाए, और माल लो जाब चली गई, तो job चली गई, तो insurance company उसको termination पे कुछ भी पैसा देगी, that is taxable under income from other sources, वो income from other sources में taxable हो जाएगा, अब एक बास समझना, एक section होती है, 57, वो बोलती है कि कुछ खर्चों का deduction आपको other sources में मिलेगा, पहली ची और income from UTI mutual fund, उसके सामने आपको एक ही खर्चे का deduction मिलेगा, interest का, जो आपने loan लिया था, invest करने के लिए shares में, या UTI mutual fund में, और किसी भी खर्चे का deduction नहीं मिलेगा, और वो deduction भी कितना मिलेगा, up to 20% of the dividend, और income from UTI mutual fund, जैसे मैं एक example लेता हूँ, मैंने क्या किया मालो, ITC एक company नहीं है, उसके share में invest किया, उससे मुझे 1 lakh रुपिस का dividend मिला, लेकिन पैसा जो मैंने लाया था, invest करने के लिए वो मैंने loan लिया था, तो मैंने loan लिया, उसका interest मालो 30,000 है, तो मेरे को dividend मिला 1 lakh है, interest है 30,000 है, क्या पूरा 30,000 less कर सकता हूँ, ना बाबू, up to 20% of the dividend, तो dividend का 20 20,000 होगा, तो बेटा 80,000 मेरा net dividend है, वो taxable हो जाएगा, अब एक और चीज़ समझना, अगर आपको family pension मिलती है, तो किसी भी person को family pension मिलती है, तो उसमें deduction मिलता है, under section 57, वो deduction कितना मिलता है, 1 third of the family pension, और 15,000 रुपिस per annum, whichever is lower, तो जैसे family pension, 60,000 मिली, तो 60,000 का 1 third कितना होगा 20,000 और 15,000, lower comes to 15,000, तो 15,000 का deduction ले लो, तो 60,000 family pension में से 15,000 का deduction मिल गया, तो remaining 45,000 is going to be taxable under income from other sources, अब एक और चीज़ समझना, family pension है, उस पे वो taxable होती है, और उस पे deduction इतना मिलेगा, लेकिन ध्यान रखना, दो cases में family pension पूरी exempt है, एक तो अपने जितने भी, जो arm forces के employee होते मिस जो अपने army के जो लोग है, army के जो officer है, including paramilitary forces के जो employee रहते है, वो अपने सेना के जो जवान है, वो हमारे लिए लड़ते है, अब उनका अगर उनमें कोई भी सहीद हो जाता है, और सहीद होने के बाद, उनके घरवालों को legal here को अगर कोई भी pension मिलती है, तो वो पूरी exempt है, उसपे कोई भी tax नहीं लगेगा, और उसकी death के बाद, उसके घरवालों को अगर कोई भी family pension मिलती है, तो उसपे कोई भी tax नहीं लगेगा, वो पूरा exempt हो जाएगा, अब एक और चीज़ समझना, अगर आपको late compensation मिलता है, compulsory acquisition पे, और उसपे interest मिलता है, तो interest is taxable under income from other sources in the year in which that interest is received, and ध्यान रखना, यहाँ पे 50% का standard deduction मिलता है, तो interest जैसे आपको 50,000 मिला, तो आपको यहाँ सिरफ 25,000 है, वो taxable हो जाएगा, अब एक और चीज़ समझना, बाकी जितने भी खर्चे है, अगर कोई other sources की income कमा रहे हो, और उससे related कोई भी खर्चे है, तो उसका deduction मि मिल जाएगा, अब एक चीज़ समझना, income from other sources में कुछ ऐसे खर्चे है, जिसका deduction आपको नहीं मिलेगा, पहला तो आपके कोई personal expenses है, उसका deduction नहीं मिलेगा, या इंडिया के बाहर आपने कोई भी salary का payment किया, interest का payment किया, और अगर उसका TDS आपने नहीं काटा, तो आपको खर् usual income होती है, winnings वगेरा, lottery वगेरा, उसके सामने कोई भी खर्चे का deduction आपको नहीं मिलता, अब एक बास समझना, यहाँ पर मैंने कुछ exempt income का जिकर कर रखा है, कि कुछ income ऐसी है, जो पूरी exempt होती है, उसके कोई भी tax नहीं लगता है, सबसे पहला तो एक section होती है, 10, subsection नहीं NRE account का मतलब होता है, non-resident external account, और यह NRE account है, वो individual है, वो मानलो non-resident as per the RBI, means as per the RBI उसको permit कर रखा है, और वो as per RBI, FEMA के rule के हिसाब से, वो बंदा non-resident है, और उसने NRE account रखा है, non-resident external account रखा है, और तो उस account पे जो भी interest आएगा ना, वो interest पूरा tax free है, उस interest पे कोई भी tax नहीं है, वो interest पूरा tax free है, दूसरा section यह बोलता है, कि अगर मानलो कोई भी ऐसा disaster हो जाए, और disaster के time पे किसी individual को, या उसके legal hair को, कोई भी compensation मिलता है, central government, state government, local authorities है, तो उस particular case में वो पूरा exempt है, example के लिए मानलो बाड आ गई, example के लिए मानलो tsunami आ गई, ठीक है, example के लिए बहुत ज पता रहेगा, compensation देती है, तो government जो compensation देगी, वो पूरा exempt है, उस पे कोई भी tax नहीं लगेगा, section 10-16 यह बोलती है, अगर आपको कोई scholarship मिलती है, और वो scholarship आपके education से related है, educational scholarship है, तो वो पूरा exempt है, उस पे कोई भी tax नहीं लगेगा, उसके साथ साथ में, जो MP, MLA होते हैं, उन section 10-17 यह बोलता है, अगर मालो कोई भी आपको award मिलता है, award का मतलब आपको government से कोई award मिलता है, cash में या in kind में, वो पूरा exempt है, अगर government से मिलाए तो, example के लिए जो भारत रतन मिलता है, या फिर ऐसे कोई gallantry ली award वगरा मिलती है, तो वो पूरे exempt है, उस पे कोई भी tax नहीं ल हर साल आपको 3,500 in case of the single individual account के case में, 3,500 तक का interest exempt है, and guys, अगर joint account है, तो 7,000 in case of joint account है, वो exempt है, due to section 10-15, अब एक और चीज़ समझना, PPP का interest होता है, पब्लिक प्रोविदेंट पंड का interest, वो भी exempt है, उस पे कोई tax नहीं लगता, एक बात बताओ, मैंने यहाँ पे आपको post office saving bank क के case में, एक चीज़ यहाँ रखना, देखो, post office saving bank का आपको interest मिलता है, जैसे for an example, मुझे 20,000 का interest मिला, तो 20,000 में से पहले तो 3,500 का exemption ले लूँगा, यहाँ पे other sources में, remaining interest कितना बचा, 16,500, अब मैं TTA में deduction और ले लूँगा, 10,000 का, तो 10,000 का deduction मुझे 80 TTA में मिलेगा, under the deduction topic कर गए, चलिए, उसके बाद में concept आता है dividend, अब dividend जो है, देखो, 3 तरह की company होती है, एक होती है Indian company, एक होती है foreign company, एक होती है domestic company, इंडियन company किसको बोलते है, जो इंडिया में incorporated हुई है, वो इंडियन company, foreign company किसको बोलेंगे, जो foreign में incorporated हुई है, उसको foreign company, domestic company किसको बोलते है All Indian Companies are Domestic Companies मलब जितनी भी तुमारी Indian Companies है वो सब Domestic Companies है लेकिन एक ध्यान रखना Foreign Company भी Domestic Company बन जाएगी अगर Foreign Company ने India में कोई Prescribe Arrangement किये है Dividend Distribution के वो Prescribe Arrangement क्या होते है जैसे India में उनको Shareholder Register रखना पड़ता है India में ही उनको Dividend देना पड़ता है तो ऐसे कुछ Prescribe Arrangement है तो Foreign Company अगर इंडिया में ऐसे Prescribe Arrangement कर लेती है तो वो भी तुमारी Domestic Company की कैटिगरी में आ जाएगी अब देखो Dividend Taxable कव होता है तो मैं बता तो Dividend है वो Shareholder के हाथ में Taxable होगा कौन से Year में होगा तो Final Dividend जो होता है वो तो Taxable उस Year में होता है जिस Year में वो AGM में Declare होता है तो Annual General Meeting में जिस Year में Company ने Declare किया उस Year में Shareholder के हाथ में वो Taxable हो जाएगा लेकिन जो Dividend होता है वो जिस Year में Distribute किया जाता है पेड किया जाता है उस Year में Taxable होगा and Interim Dividend है जिस Year में Received होता है Shareholder को तो उस year में taxable हो जाएगा, अब एक बास समझना, dividend के साथ-साथ में कुछ deemed dividend भी होते है, deemed dividend क्या होते है, जो देख के लगता है कि यह dividend नहीं है, बढ़ यह dividend माना जाएगा, सबसे पहला, अगर 222A की बात कर रहा हूँ, 222A, A4 asset याद रखोगे, अगर कोई company क्या कर दी है, अपने shareholder को asset दे देती है, dividend की जगे asset दे देती है, तो asset दे देती है, तो वो भी dim dividend माना जाएगा, to the extent accumulated profit of the company, whether capitalized or not, जैसे for an example, एक company है, उसने क्या किया, कि 10 lakh की asset दे दी, और उसका 8 lakh का accumulated profit है, मैं सुनका reserve and surplus 8 lakh है, तो यह 8 lakh रुपेज है, वो dim dividend माना जाएगा, shareholder के हाग में, and it is taxable under income from other sources, तो 222 A क्या बोलती है, कि अगर कोई company है, अपने shareholder को क्या करती है, asset दे देती है, तो वो asset dim dividend माना जाएगा, asset की fair market value है, वो dim dividend माना जाएगा, but to the extent accumulated profit of the company, whether capitalized or not, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, अगर मान लो कोई भी company है, वो bonus share देती है, तो bonus share देती है, तो उसमें shareholder को कुछ फाइदा नहीं होता है, तो bonus share अगर equity shareholder को देते है, तो उसमें कोई asset distribute थोड़ी होती है, तो उसको dim dividend नहीं माना जाएगा, section 222B, B क्या बोलती है बता है, कि अगर कोई company preference shareholder को bonus share देती है, एक बात बताओ, equity shareholder को bonus share दिया, तो कोई फाइदा नहीं है, लेकिन preference shareholder को bonus share दिया, तो फाइदा होगा, तो preference shareholder को या तो bonus share देती है, preference shareholder को bonus share देती है, या किसी भी shareholder को equity या preference shareholder को debenture, debenture stock या deposit certificate देती है तो वो deemed dividend माना जाएगा to the extent accumulated profit of the company उसके बाद एक section होती है 222C, 222C क्या बोलती है, C का ऐसे याद रखोगे close down of the company अगर कोई company liquidation में जाती है और liquidation के time पे उसका जितना reserve and surplus है और वो क्या करती है, asset बाड़ती है shareholder को, तो shareholder के हाथ में वो deemed dividend माना जाएगा to the extent accumulated profit of the company, तो company liquidate हो गई, उन्होंने shareholder को asset है, वो 20 lakh की बाटी और उनका reserve and surplus मानलो 15 lakh था, तो 15 lakh है वो shareholder के हाथ में deemed dividend माना जाएगा taxable होगा under income from other sources, next section 222D, 222D का ऐसे याद रखोगे कि decrease in share capital, बहुत बार company क्या करती है, कि एक share की face value है, वो मानलो 10 था, अब उन्होंने क्या किया, वो share का face value 2 रुपया ला लिया और 8 रुपया shareholder को distribute कर दिया, तो decrease in share capital में share capital को आप reduce करके, और अगर shareholder को कुछ payment कर देते हो, तो वो deemed dividend माना जाएगा shareholder के हाथ में, to the extent accumulated profit of the company, अब एक बाट समझना, deemed dividend की last section होती है, 222E, और 222E सबसे interesting और यह आपको ध्यान देने की section है, तो देखो अब question ही आता है, कि यहाँ पे 222E जो है, and 222A, B, C, D, उसमें कुछ फरक है, 222A, B, C, D, and 222E में कुछ differences है, पहला difference तो यह है, कि 222A, B, C, D, जो अपनने अभी discuss किया, that is applicable to all companies, all companies, private company, public company सबके लिए है, listed, unlisted सबके लिए, लेकिन 222E वाली जो section है, वो सिरफ closely held company के लिए है दूसरी जी, 222A, B, C, D में जहां पे लिखा हुआ है, कि जो amount दे रहे हो, वो deemed dividend माना जाएगा to the extent accumulated profit of the company, whether capitalized or not, whether capitalized or not का मतलब होता है, कि अगर मानलो आपने क्या गिया, कि कोई bonus share पहले issue कर दिये, तो आपका reserve and surplus तो खतम हो गया, लेकिन जो bonus share issue किया, वो भी आपका reserve and surplus ह में बचा नहीं, आपने उसको capitalize कर दिया, बट तो भी उसको reserve and surplus में लेंगे, for the purpose of 222A, B, C, D, but 222E के लिए ऐसा नहीं है, 222E के लिए सिरप word use हुआ है accumulated profit कर के, ठीक है, अब एक और चीज़ समझना, जब भी हम accumulated profit की बात करते हैं, तो accumulated profit का मतलब income tax के हिसाफ से नहीं, companies act के हिसाब से, companies act के हिसाब से, ऐसे profit जिससे आप dividend दे सकते हो, उसको अपन accumulated profit में consider करेंगे, और accumulated profit में ऐसे profit जो P&L के थुरू बने थे, जैसे reserve, ऐसे reserve जो P&L के थुरू बने थे, उसको बोलेंगे accumulated profit, अब एक बास समझना, 222E क्या बोलती है, कि अगर कोई closely held company है, closely held company का मतलब होता है, unlisted company, closely held company क्या खरती है, अपने किसी shareholder को, जिस shareholder के पास 10% और मोर का voting power है, जिस shareholder के पास 10% और मोर का voting power है, उसको अगर कोई loan and advances देती है, तो उस particular case में वो loan और advances है, वो shareholder के हाथ में deemed dividend बन जाएगा, to the extent accumulated profit of the company, जैसे मेरी कमपनी है, BB Virtuals Private Limited, अब BB Virtuals Private Limited ने क्या किया, यहाँ पर BB सर मेरे पास 10% या उससे ज़्यादा का equity shareholding है, मुझे अगर उन्होंने क्या किया, loan दिया, तो मेरे हाथ में वो loan deep dividend माना जाएगा, to the extent accumulated profit of the company, अब एक चीज़ समझना, दूसरा point, अगर मानलो, यह closely held company है, इसने loan और advances किसी company, firm, AOPBI को दिया, किसी concern को दिया, और उस concern में, इस shareholder का substantial interest है, at any time during the previous year, substantial interest का मतलब होता है, कि इस concern में, अगर इस shareholder का 20% और more का equity shareholding है, या 20% और more का PSR है, तो उसको बोलेंगे substantial interest, तो उस particular case में भी वो shareholder के हाथ में deemed dividend माना जाएगा, या फिर मानलो, यह closely held company ने मेरे किसी दूसरे person, relative अगरा को loan दिया, और वो मेरे बिहाप पे दिया, मेरे benefit के लिए दिया, तो जितना मेरे benefit या बिहाप के लिए दिया, वो भी deemed dividend माना जाएगा, मेरे हाथ में, to the extent accumulated profit of the company, तो क्या बढ़ा, देखो, अगर कोई closely held company है, किसी भी shareholder को, जिसके पास 10% और more का equity shareholding है, या तो उसको loan देते है, या वो shareholder का किसी concern में substantial interest है, उस concern को loan देते है, या किसी other person को देते है, वो shareholder के benefit या भी हाप के लिए, तो वो deemed dividend माना जाएगा, to the extent accumulated profit of the company, अब एक और पे कर दिया shareholder ने, तो भी क्या वो deemed dividend माना जाएगा, answer is yes, लेकिन एक चीज समझना, यहाँ पे loan और advances, दोनों word use हुए है, लेकिन advances में जो trade advance होते है, उस पे deemed dividend नहीं माना जाएगा, trade advance का मतलब होता है, जो normal business के लिए advances वगरा होते है, उसके case में यहाँ पे बेटा, deemed dividend है, अब एक चीज समझना, एक और section होती है, section 222 में ही लिखा हुआ है, 222 में लिखा हुआ है, कि कुछ चीजे ऐसी होती है, जो आपका dividend या deemed dividend नहीं मानी जाएगी, पहली चीज तो, अगर मानलो कोई company ऐसी है, जो अपने shareholder को loan देती है, और वो company का काम ही loan देना है, means company is into the money lending का business, और money lending के business में है, और ordinary course of business में अगर वो company loan दे रही है, तो उस particular case में वो deep dividend नहीं माना जाएगा, means company का काम ही money lending का है, and ordinary course of business में अगर वो loan दे रही है shareholder को, तो वो deep dividend नहीं माना जाएगा, दूसरी चीज, अगर मानलो, for an example, company ने क्या किया पहले loan दिया था, और वो deep dividend माना जा चुका है, अब company क्या कर रही है, actual में dividend दे रही है, और actual dividend को उस loan से adjust कर रही है, उस loan से set up कर रही है, तो जितना set up हो रहा है ना, वो dividend नहीं माना चाहेगा, उसके बाद में guys, अगर माल लो, आपका buyback of the share है, तो वो dividend, dim dividend नहीं है, एक और चीज़ समझना, अगर माल लो, ज free of cost share दे रही है, वो dividend, dim dividend नहीं माना जाएगा, and last point, 222C और 222D जो हमने पढ़ा, close down of the company, and 222D हमने पढ़ा, reduction in the share capital, 222C and 222D है, वो preference shareholder के case में नहीं लगेगा, तो liquidation के time पे, अगर preference shareholder को को कोई भी, पैसा दिया, asset दिया, या फिर माल लो, decrease in share capital करके, preference shareholder को को कुछ दिया तो 222C, 222D है, वो नहीं लगेगा, अब एक और चीज़ समझना, अगर कोई भी assessi ऐसा है, individual achieve of AOPBI, artificial, juridical person, वो 115 BSE लेता है, तो उसको दो benefit नहीं मिलेंगे, other sources में, एक तो आपको पता रहेगा, जो मैंने अभी बतायता था, कि MP, MLA होते है, उनको क्या होता है, कि जो daily और constituency allowance का exemption मिलता है, वो exemption नहीं मिलेगा, और दूसरा, जब भी अपन clubbing में देखेंगे, कि जब भी parents के हाथ में minor की income जाती है, तो minor के हाथ में, जब minor की income parents के हाथ में जाती है, तो parents को हर बच्चे का 1500 per annum, ठीक है, per annum का एक exemption मिलता है, जैसे मालो मेरे बच्चे का income मेरे हाथ मे एड हो रहा है, 20,000, तो उसमें से 1500 का exemption मिल जाएगा, under section 1032 का, and only 18,500 taxable होगा, बट यह exemption नहीं मिलेगा, अगर मैं 115 BAC लेता हो, तो 115 BAC लोंगा, तो यह benefit नहीं मिलेगा, अब एक बात समझना, other sources में एक छोटा सा amendment और है, ठीक है, अब आप बोलोगे कहाँ पे उसका file नहीं हमारी website पे, और हमारी website का नाम है bbvirtuals.com, तो जब आप bbvirtuals.com पे जाते हैं, वहाँ पे आप free resources में चले जाए, यह free resources में, यहाँ पे डाल रखा है, CA Inter Amendment Collegendum of the Compact May November 2024, तो यहाँ पे एक तो वो salary वाला जो amendment है, जो मैंने उस revision lecture में भी नहीं करा है, यहाँ से आप आपको मिलता है ना, life insurance policy, जीवन भी मा करके ठीक है, तो life insurance policy का maturity रहता है, जो पैसा आपको मिलता है, वो पूरा exempt होता है, उस पे कोई भी tax नहीं लगता, due to section 1010-D से पूरा exempt है, लेकिन guys ध्यान रखना, तीन cases में वो taxable है, कौन कौन से cases में taxable है, सबसे पहला, तो अगर आपने premium pay किया था, और premium pay करते टाइम, अगर आपने 20%, 10%, 15% की limit cross की थी, आप बोलोगे limit कहां दे रखा है, यह deduction topic में दे रखा है न, ATC में, ATC में एक limit है बता है, कि अगर आपने कोई policy 1 for 2000, आपने कोई policy 1 for 2012 से पहले ले रखी है, तो जो भी तुमारा premium pay करते है, और policy value का 20% का एक limit लगता है, उतना ही उस पे deduction मिलता है, अब अगर मालो यह 20% की limit cross कर दी, तो maturity फिर taxable हो जाएगी, दूसरा point, अगर मालो आप policy 1 for 2012 के बाद में लेते है, तो वहाँ limit 10% की रहती है, और policy 1 for 2013 के बाद में अगर किसी handicap के लिए लेते है, या कोई person ऐसा जो specified disease से ग्रसित ह है, तो वहाँ पे limit 15% की होती है, अगर आप यह policy जो premium पे करते है, premium की limit को अगर आपने cross कर दिया, तो फिर maturity amount है, वो आपके लिए taxable होगा, अब एक और interesting चीज इन्होंने इस साल से डालिया है, और this is interesting है, यह amendment है, और आपका RTP का जो पहला question है, वो इसी पे है, अब एक बा आपने policy 1 for 2023 के बाद में लिये, 1 for 2023, date को याद रखना पड़ेगा, 1st April 2023 या उसके बाद में policy ली, और किसी भी साल में आपका premium है, वो 5 lakh से ज़्यादा है, तो फिर maturity taxable हो जाएगी, प्रीम है, वो 5 lakh से ज़्यादा है, तो maturity taxable हो जाएगी, तो मानलो मैंने क्या किया, इस साल में 23-24 में policy लिया, और उसका premium 7 lakh परेना में, तो maturity होगा, वो taxable है, अब एक और चीज़ समझना, आपने क्या किया, 1 for 2023 या उसके बाद में आपने multiple policy ले ली, मैंने मानलो for an example, 4 policies ले ली, और हर policy का premium 3 lakh, 3 lakh, 3 lakh, 3 lakh, 3 lakh, 3 lakh, 3 lakh ऐसा है, तो total premium देखोगे, तो 12 lakh होगा, लेकिन मै तो बोलूगा, individual policy का premium थोड़े ही 5 lakh से जादा है, lawmakers बोलते हैं, अगर ऐसा है, तो उस particular case में क्या करेंगे बता है, कि अगर आपकी multiple policy है, तो जिसका premium aggregate up to 5 lakh है, उस पे आप exemption ले लोगे, और बाकी वाले का maturity taxable होगा, जैसे मैंने 4 policy ली, और उसका premium 3 lakh, 3 lakh, 3 lakh, 3 lakh है, ठीक है, अब एक बात समझना, पहला 3 lakh वाला जो है, वो up to 5 lakh में आ रहा है, उस पे आप exemption ले लो, अब दूसरे पर exemption लोगे तो तो total premium 6 lakh हो जाएगा, ना नहीं, दूसरे तीसरे चौते, मलब last 3 policy है, उसका exemption नहीं मिलेगा, बट एक policy पर आप exemption ले सकते है, मैंने यहाँ पर बहुत सा policy के case में, दूसरा वो limit से जादा है, या फिर यह 5 lakh का limit cross हो गया, 1 for 2000, 23 या उसके बाद में policy लिया तो, अब एक चीज़ समझना, यह अगर limit cross हो गया, 10, 20, 15 वाला, या फिर 5 lakh से जादा है, लेकिन maturity अगर death पे मिलता है, किसी के death पे पैसा मिलता है, तो वो पूरा exempt हो से understanding बैट जाएगा, total यहाँ पे 10-11 question है, अब एक और चीज़ समझना, आपका maturity आपका taxable होगा, बट question ही आता है, कि maturity क्या पूरा taxable होगा, या उसमें से premium less होगा, right answer is premium less होगा, जैसे for an example, 10 year मैं, मैंने premium पे किया था 1 करोड का, 10 lakh, 10 lakh, 10 lakh, 1 करोड premium पे किया, अब maturity मानलो 2 कर tenant आप नहीं लेंगे, जैसे for an example, मैंने premium पे किया था 10 lakh plus 5% GST, 10 lakh 50,000 का, बट तो भी आपको 10 lakh ही premium less करने को मिलेगा, 50,000 आपको नहीं मिलेगा, अब एक और चीज़ समझना, बहुत बार अगर आप term plan लेते हो, term plan में क्या होता है, जिसमें maturity होती नहीं है, maturity आपको पैसा term plan में क्या होता है, maturity वगरा कुछ आता ही नहीं है, तो उस पर कोई भी taxability का question नहीं आएगा, अब एक और चीज़ समझना, life insurance policy का maturity taxable कहा होगा, income from other sources में, other sources में कैसे taxable करने का, जो maturity मिल रहा है, minus जितना premium पे किया था, वो less कर दो, लेकिन एक चीज़ समझना, अगर उस premium पे आपके, आपने कहीं deduction लिया था, क्योंकि life insurance premium पे आप ATC में deduction भी लेते हो, तो अगर आपने premium पे deduction लिया था, तो जितना आपने deduction लिया था, वो फिर premium में से exclude हो जाएगा, while calculating the income, जैसे foreign example यहाँ पे, जैसे आपका 60 lakh का sum is assured था, आपने annual premium आपका 520 है, तो 5 lakh के limit को cross कर गया, म 10 year का policy है, लेकिन आप हर साल deduction ले रहे हो, 1 lakh 50,000 का ATC में, और maturity amount 77 है, अब एक बात बताओ, maturity amount आपका 77 है, अब उस में से जितना premium पे किया, वो less करो, आपने premium कितना पे किया, 5 lakh 20,000 पे कर रहे है, multiply by 10 years, तो 52 lakh हो जाएगा, लेकिन एक बात बताओ, 52 lakh जो है, वो less नहीं अपन क्या करेंगे, 5 20 मैं से बाबू, 150 का तो ATC में deduction लिया था, तो remaining premium जो बचेगा, वो 3 lakh 70,000 बचेगा, multiply by 10, तो 37 lakh का total premium था, वो less कर दीजिए, बाकि जो 40 lakh है, वो आपके लिए income from other sources में taxable हो जाएगा, you got my point or not, yes, so other sources में life insurance policy वाला जो amendment है, या आप भूल के नहीं आप इसको डाउनलोड करके और इसका प्रेंट आउट लेके अपनी बुक में steple करके रख लीजिए, ठीक है, चलिए, तो guys, आज हमने revise किया income from other sources, hope so आपको ये lecture बहुत अच्छा लगा होगा, अगर आपको ये lecture अच्छा लगा है, इन डीटेल लगा है, तो आप एक काम कर इस चैनल को like कर दीजिए, इस चैनल को यहाँ पर जो red color का bell icon आ रहा हो, उसको आप subscribe कर लीजिए, और ये lecture को आपके जितने भी friends से intermediate के, जिन्होंने मेरे से class लिया है, नहीं लिया है, आप उनके साथ share कर लीजिए, जिससे कि उनको भी benefit मिल जाए, और इतने अच्छे प्या प्ले, 15-20 साल के अंदर अंदर, कितने CA चाहिए, पता है, 15 साल के अंदर अंदर, उन्होंने बोला, हमको 30-40 lakh CA चाहिए, अब आपको 30-40 lakh CA चाहिए, मिस हर साल 2 lakh CA बनाने पड़ेंगे, अब 2 lakh CA बनाने पड़ेंगे, अभी CA कितने बनते है, हर साल में 20,000 CA बनते है, because एक result एक result आता है, तब 10,000 CA बनते है, दूसरे result में 10,000, 20,000 CA बनते है, अब यह तो 10% यह, उनको 90% ज़्यादा CA चाहिए, तो उसको देखते हुए, मुझे यह लगता है, कि result बहुत अच्छा रहने वाला है, और government से बहुत ज़्यादा pressure है, institute के उपर भी, कि ज़्यादा से ज़ session बढ़ रहा है, GST बढ़ रहा है, लोग written file करना चालू कर रहे है, तो उसमें CA की ज़रूद रहती है, तो CA ज़्यादा से ज़्यादा बनाए, तो मेरे को यह लगता है, institute आपको pass करना चाहती है, अब आपके उपर है कि आप pass होना चाहते है या नहीं, और अगर आप सच मे पर इन बिता है, वो क्या सही बिता है या नहीं, जो आप करना चाते थे, वो आपने किया है या नहीं, आपको अपने आपको आइनलाइस करिए, अपने आप से बात करते रहे हैं, और अच्छे से positively पढ़ते रहे हैं, खुश रहके पढ़िए, और जब भी थोड़ा बहुत होते हैं, तो किसी से बात कर लीजिए, थोड़ा वॉक कर लीजिए, मोबाइल से अपनी दूरी है, वो थोड़ा बना के रखिये, मोबाइल से दूरी बनाने का मतलब आप YouTube वगरा जिन faculty को आपने subscribe कर रहा है, उनके lectures वगरा आप देख सकते हैं, but on the social media and all, vesting time उस पे आपको नहीं करना है, ठीक है, चलिए, thanks a lot people, that's enough for today from my side, see you in the next episode lecture.